दोस्तों, tamatar के इन पौधों को देखिए, इनमें से कुछ पौधे गिर गए हैं और जड़ के पास सड़न हो गया है। ये बीमारी बीज की बुआई के बाद नर्सरी में भी आती है और रोपाई के बाद खेत में भी आती है। किसान भाइयों, हम इस वीडियो में tamatar की एक महत्वपूर्ण बीमारी के बारे में बात करेंगे और इसका नाम है damping off या आर्द्र गलन। किसान भाइयों, जैसे कि आप सभी जानते हैं, tamatar में बहुत सारी बीमारी आती है और इसका नाम आप अपने स्क्रीन में देख सकते हैं और इन सभी बीमारियों के बारे में जानकारी आपको धीरे-धीरे हमारे चैनल में मिलती रहेगी, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। साथियों, इस वीडियो में हम damping off के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम आपको इसके लक्षण के बारे में जानकारी देंगे, फिर इसके रोग कारक के बारे में, फिर इसके प्रबंधन के बारे में, और हम आपको ऐसे कवकनाशी का नाम बताएंगे जिसका उपयोग आप इस बीमारी के प्रबंधन के लिए कर सकते हैं। दोस्तों, यह बीमारी दो अवस्था में आती है, इसीलिए इसका नाम भी दो प्रकार का है। जब बीज की बुआई करते हैं और जो पौधा होता है वह जमीन के बाहर नहीं निकल पाता और इसमें सड़न हो जाती है, तो इसे कहते हैं प्री इमरजेंस damping off या निकलने से पहले आर्द्र गलन। और जब पौधा जमीन से बाहर आ चुका होता है उसके बाद इसके तने में सड़न होता है और पौधा इस प्रकार से गिर जाता है, इसे कहते हैं पोस्ट इमरजेंस damping off या निकलने के बाद आर्द्र गलन। दोस्तों, ये जो प्लांट हैं ये tamatar के हैं और आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सड़न हो गया है, जिसके कारण से तने का यह हिस्सा कमज़ोर हो जाता है और पौधा गिर जाता है। और सबसे ख़ास बात यह है कि इसके जो रोग कारक होते हैं वे मिट्टी में उपस्थित होते हैं और फिर धीरे-धीरे करके हमारे पौधों को नुकसान पहुंचाते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, जो tamatar के बीज होते हैं वे बहुत महंगे होते हैं और इसमें से हर एक बीज हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है और अगर समय पर इसका प्रबंधन ना किया जाए तो यह बीमारी धीरे-धीरे करके हमारे छोटे-छोटे पौधों को नुकसान पहुंचाता है। कभी-कभी अगर यह बीमारी नर्सरी में नहीं आती है तो यह बीमारी रोपाई के तुरंत बाद या रोपाई के कुछ दिनों के बाद हमें दिखाई देती है। आप इस फोटो में देख सकते हैं, रोपाई के बाद भी इन पौधों में गलन हो गया है और तने का यह हिस्सा बहुत ही कमज़ोर हो गया है, जिसके कारण से ये पूरे पौधे मर गए हैं। साथियों, अब हम इसके रोग कारक के बारे में आपको बताएंगे। दोस्तों, tamatar में आर्द्र गलन या damping off तीन प्रकार के कवक से होती है। या तो यह फ्यूजेरियम के कारण हो सकता है, या राइजोक्टोनिया के कारण हो सकता है, या पिथियम के कारण हो सकता है। और कभी-कभी ऐसे होता है कि इनमें एक से ज़्यादा रोग कारक हमारे पौधों में अटैक करते हैं। साथ ही साथ ये रोग कारक tamatar के अलावा दूसरे पौधों में भी अपना इन्फेक्शन करते हैं।
और दूसरे फसलों में भी इनका प्रकोप देखा जा सकता है। इसीलिए समय पर इस बीमारी का प्रबंधन करना बहुत ही आवश्यक है। साथियों, अब हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे कवकनाशी के बारे में जिसका उपयोग आप इस बीमारी के लिए कर सकते हैं। सबसे पहला कवकनाशी है कॉपर ऑक्सीक्लोराइड। इसका आप 2.5 ग्राम प्रति लीटर की दर से इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा कवकनाशी है कैप्टान। कैप्टान मार्केट में अलग अलग नाम से उपलब्ध है। आप कोई भी अच्छी कंपनी का कैप्टान उपयोग कर सकते हैं। इसे भी आप 2 ग्राम प्रति लीटर की दर से इस्तेमाल कीजिए। फिर है कार्बेंडाजिम और मेनकोजेब का कॉम्बिनेशन। इसका भी आप 2 ग्राम प्रति लीटर की दर से इस्तेमाल कीजिए। मेटालेक्सिल और मेनकोजेब, इसका आप 1.8 ग्राम प्रति लीटर की दर से इस्तेमाल कीजिए। कोजेडाइल एल्यूमिनियम, ये सबसे अच्छा कवकनाशी है इस बीमारी के लिए और इसका आप 3 ग्राम प्रति लीटर की दर से इस्तेमाल कर सकते हैं। यह कवकनाशी बहुत ही बड़ी बड़ी कंपनी द्वारा बनाया जाता है, जैसे कि बायर और यूपीएल। फिर है प्रोपेमोकार्ब, इसका आप 1.8 मिलीलीटर प्रति लीटर की दर से इस्तेमाल कर सकते हैं और यह बायर कंपनी द्वारा बनाया जाता है। 1.8 मिलीलीटर प्रति लीटर, इसका मतलब यह है अगर आप 200 लीटर का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको 1.8 को 200 से गुणा करना पड़ेगा और जितनी मात्रा आएगी उसे आप 200 लीटर के पानी में घोल कर इस्तेमाल कीजिए। जैसे कि आप नर्सरी में इस कवकनाशी का उपयोग करना चाहते हैं और इसका जो दर है वह है 3 ग्राम प्रति लीटर और आप 10 लीटर का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप 30 ग्राम इस कवकनाशी को 10 लीटर पानी में घोलकर इसका उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, इन सभी केमिकल का उपयोग आप अलग-अलग स्टेज में कर सकते हैं, जैसे कि इससे आप बीज का उपचार कर सकते हैं, इसका सॉल्यूशन बनाकर आप छोटे-छोटे पौधों में नर्सरी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और मुख्य खेत में भी इसका आप इस्तेमाल ड्रेंचिंग के तौर पर कर सकते हैं। और इन सभी विधियों में जो डोज है वह हम आपको बता चुके हैं। साथियों, केमिकल के अलावा भी बहुत सारे उपाय हैं जिसे आप अपना कर अपना पैसा भी बचा सकते हैं और यह बीमारी भी मैनेज हो सकती है। जैसे कि अपने खेत में हमेशा साफ सफाई रखें, किसी भी प्रकार के जो पुराने फसल के अवशेष हैं, जो घास फूस है या खरपतवार हैं, उसे आप अपने खेत से हटा दें और खेती से पहले गर्मी में खेत की गहरी जुताई कर लें, उसके बाद ही फसल लगाएं। कभी भी जब आप नर्सरी बनाते हैं या नर्सरी लगाते हैं और अगर आप खेत में नर्सरी लगाते हैं तो इस प्रकार से ऊंचे जगह में नर्सरी लगाना चाहिए या नर्सरी बनाना चाहिए। इससे क्या होता है, जो भी एक्स्ट्रा पानी होता है वह इन सभी नालियों के द्वारा खेत से बाहर निकल जाता है, जिससे यह बीमारी कम मात्रा में आती है, क्योंकि इसके जो रोग कारक होते हैं उन्हें थोड़ा ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है और अगर खेत में पानी भरेगा तो यह बीमारी भी ज़्यादा आती है। साथियों, इस बीमारी से अगर बचना है तो हमें कम सिंचाई करना है। ज़्यादा मात्रा में सिंचाई करने से यह बीमारी भी ज़्यादा आती है। और अगर हम फ्लडिंग द्वारा सिंचाई करते हैं, जैसे कि खेत के एक किनारे में हम पानी छोड़ देते हैं और धीरे-धीरे पानी पूरे खेत में जाता है और इस प्रकार से सिंचाई करते हैं, तो यह बीमारी भी ज़्यादा मात्रा में फैलती है। जैसे कि खेत के इस भाग में रोग कारक उपस्थित है और जब हम सिंचाई करेंगे तो सिंचाई के पानी के साथ यहाँ के रोग कारक पूरे खेत में फैल जाते हैं। इसीलिए हमें फ्लडिंग या बाढ़ विधि द्वारा सिंचाई नहीं करनी चाहिए, खासकर उन खेतों में जहाँ पर इस बीमारी की समस्या ज़्यादा है। हमारे खेत में हमें अच्छी जल निकास की सुविधा बनाए रखनी है, जिससे जो भी एक्स्ट्रा पानी है वह खेत से तुरंत बाहर हो जाए। हमें ज़्यादा मात्रा में कार्बनिक खाद का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि जो भी कार्बनिक खाद होते हैं उसमें इस बीमारी के जो रोग कारक होते हैं उनके प्राकृतिक शत्रु ज़्यादा मात्रा में रहते हैं। इसीलिए ये जो प्राकृतिक शत्रु होते हैं ये रोग कारक को नष्ट कर देते हैं। हमें ट्राइकोडर्मा और सूडोमोनास का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करना है। ये जो ट्राइकोडर्मा और सूडोमोनास होते हैं ये जैविक कवकनाशी होते हैं और ये बैक्टीरिया और कवक होते हैं। जैसे ये जो सूडोमोनास है यह एक बैक्टीरिया है और जो ट्राइकोडर्मा है यह एक कवक है। ट्राइकोडर्मा और सूडोमोनास का उपयोग आप बीज उपचार के लिए, जड़ उपचार के लिए और बीमार पौधों में ड्रेंचिंग के लिए कर सकते हैं। साथ ही साथ ट्राइकोडर्मा और सूडोमोनास को हम अपने घर में भी संवर्धित कर सकते हैं और इसकी मात्रा को हम अपने घरों में भी बढ़ा सकते हैं। इसका संवर्धन हम गुड़ के पानी में और गोबर के खाद में भी कर सकते हैं। अगर आप गोबर की खाद में, बीज उपचार के समय, ड्रेंचिंग में, इन सभी में जब ट्राइकोडर्मा और सूडोमोनास का इस्तेमाल करेंगे तो यह बीमारी बिल्कुल भी नहीं आएगी। हमें फसल चक्रण अपनाना चाहिए। हमें एक ही खेत में बार-बार टमाटर नहीं लेना चाहिए। अगर हम बार-बार टमाटर लेंगे तो रोग कारक की संख्या साल दर साल बढ़ते जाती है और यह बीमारी भयानक रूप ले लेती है। हमें निश्चित दूरी में ही पौधों की रोपाई करनी चाहिए ताकि ये रोग कारक एक पौधे से दूसरे पौधे में ना पहुंच सके। हमें कम मात्रा में नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र का उपयोग करना है। पौधों में नाइट्रोजन देने से पौधे का बढ़वार तो अच्छा होता है, लेकिन पौधे की रोग से लड़ने की क्षमता कम हो जाती है। हमें पोटास उर्वरक की मात्रा ज़्यादा कर देनी चाहिए, क्योंकि ये जो पोटास होता है यह बीमारी से लड़ने की क्षमता को बढ़ाता है। हमें खेत की आखिरी जुताई के समय 100 किलो प्रति एकड़ नीम खली प्रदान करना चाहिए। नीम खली में ऐसे केमिकल होते हैं जिससे रोग कारक की संख्या कम होती है। तो साथियों, इस वीडियो में आप जान चुके हैं इस बीमारी के लक्षण, रोग कारक, प्रबंधन और इसके लिए कवकनाशी के बारे में। साथियों, यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसी ही अच्छी जानकारी लेकर अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।